हेलो नमस्ते साथ हैरू स्वागात सत्वार ला हम्रो चैनल नेपाल इंजिनेर्स लोक्षेवा सोलूशन में आजाको सेट मामा योटा क्विक रिव्यू MCQ for Overshare रो सब Overshare लोक्षेवा त्यारी को लागी चैनल लियर उपस्थित भगोशू जस मा चैनल योटा मोडेल सेट तपा अरू पाउनो सकनो होन्छ यो मोडेल सेट योटा प्रेक्टिस सेट को लागी उने छ रो यो प्रेक्टिस सेट दरेने इंपोटेंट सो S मा चाहिए SLAVES WISE तपा अरुको 50 ओटा क्वेश्चन S मा चाहिए पहनो सक्नों होंच यो देरेने इंपोर्टेंट स सा यो चाहिए तपा अरुको लागी बागमती परदेश सेंट्रल लेवल परदेश लोगसेवा सबय को लागी इंपोर्टेंट स स ते बेर वीडियो लाए ध्यान दियारा यिरनू होला वीडियो राम रो लागे मा चाहे लाइक गरेडा मात्रे जानू होला हस्त साती रू आजको विशेवस्तु तिरा जाऊं आजको विशेवस्तु को पहलो क्वेस्चन तिरा लागो प्रस बंदा पहला अब पहलो क्वेस्चन मा कुन क्वेस्चन रहेको छो तपायरू एक्चोटी मोई ओप्चन पडशू तेती बेला एक्चोटी याद गरनो ला अशको ओप्चन कुन होंछा रा जुन-जुन गलती भवयमा तपायरू ठीक पनी लगाऊन होला कती युटा गलती भवय तपायरू लेखेर पनी डाखनो होला ला जो आज को चाहिए पहलो कुष्चन ती रहा पहलो कुष्चन मा की रहेको छद प्लेन स्केल आर मेजर टू प्लेन स्केल आर मेजर टू एसको चाहिए सही उतर कुन होंचा A मा चा टू डाइमेंशन, B मा चा थ्री डाइमेंशन, C मा चा बोथ A and B, D मा चा नौन अफ दे अबव तो एक को चाहिए सही उतर कुन हुँँछ, प्लेन स्केल भने कई तपाइको टू डाइमेंशन मेजर करने हो तो एक को चाहिए सही उतर हुँँछ, टू डाइमेंशन, अब क्वेश्चन नमाट दू मा क्या चा अब्स्टाकल इन रेंजिंग बट नोट इन चेनिंग यो चाहिए धरेने इंपोर्टेंट को क्वेश्चन हो, यो चाहिए कुने न कुने तरिकाले गुमेफिराइब सोधी रहा हुँँछ ते बेरा अब्स्टाकल चाहिए रेंजिंग मा हुँछ तरा चेनिंग मा हुदेना त्यस्तो चाहिए कुन सिचुएशन मा हुना सक्षा ते A मा सा हील लोक और B मा सा रिभर आण पोंड और C मा सा टल बिल्डिंग और D मा सा अलाप दयवाब तो रिभर आण पोंड मा चाहिए चेनिंग करना चाहिए अब्स्टाकल आऊछ तो रिभर आण पोंड मा अब्स्टाकल टु चेनिंग हुँछ तरा रेंजिंग मा चाहिए खुदेना अनि हिल लोक मा चाहिए हिल्लोक दुई को चाहें सही उतर हुन्छा तपाएको हिल्लोक किनकी एस मा चाहें रेंजिंग करना अफठार हुन्छा किनकी तपाएला औरको तीरा को चाहें एस्टेशन हेरने गार हुन्छा अनि टॉल बिल्डिंग मा चाहें टॉल बिल्डिंग माने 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 लुख मुआ पुण ऐवर पॉंड मा चाहिं चेनिंघ करना गार हुंचा तीन वटे हुंचा धी चाहिं सही उतर हुनरो पर्ने अब तब आर ले यहीं चाहिं सही उतर कुन लाग संह भूक मा तर कोमेंट करना सकना हुन्छा दुई नमर को चाही कुन एंसर हुन्छा बनेड़ा अब क्वेश्चन नमर तीन मा के सदा क्वेश्चन नमर तीन मा सा डडडडडड़ सर्भे इस डन टू लोकेट दा प्रोपर्टी लाइन A मा सा टोपोग्राफिक B मा सा क्यादस्ट्रल C मा सा सीटी D मा सा हाइड्रोग्राफिक सर्भे तो तीन को चाही सही उत्वर हुन्छा तपैको B क्यादस्ट्रल सर्भे इस डन टू लोकेट दा प्रोपर्टी लाइन क्यादस्ट्रल सर्भे इस डन टू प्रॉपर्टी लाइन S को चाहीं उत्र वी उन्छा अब क्वेश्चन नमर चार मा खेच the leveling across a river is done by leveling across a river is done by A माच फ्लाइ लेवलिंग B माच रेचिप्रोकल लेवलिंग C माच trigonometric लेवलिंग D माच ख्रोस लेवलिंग तो 4 को चाहीं सही उत्र उन्छ बी रेसिप्रोकल लेवलिंग, दष लेवलिंग एक रोष रिवर वारीच डाउन बाए रेसिप्रोकल लेवलिंग, अबं पाच मां कहता, दठ इलिवशन बेंचमार्क पोईंट ए, होँट सब्सक्राइद को रिदिंग चोँए 20 मिटर आयों अनि फोर्साइड को रिदिंग चाहिए 30 मीटर आयो भुने, आरियल अफ दपॉइंट बी चाहिए कती हुन्छ, तो बैक साइट जाइले पनी एड हुन्छ, लेबलिंग गरने बलामा उट लेबल बाट लेबलिंग गरींछ, रो बैक साइट एड गर दाखेरी, बी अमा चाहिए बैक साइट गर दाखेरी, हं अब डावज भी अमीटर तो यसको सही उत्रमाज को बी हुन्छ, अब वक्वेस्टन नमर चाह माख्या साध, इनिसियल इन फाइनल सेटिंग टाइम आफ सिमेंट भुर रापीड हाडेनिंग पोर्टलेंड सिमेंट को बारे मा सिधे को सा, रापीड हाडेनिंग सिमेंट को चाहें, इनिस्यल रोब हैनल सेटिंग टायम कती हुन्छा था, A माशा 30 मिनट्स अन टेन आवर, और B माशा 60 मिनट्स अन 10 आवर, और C माशा 5 मिनट्स अन 50 मिनट्स, और D माशा नोन अफ़ दाबावुत, 6 को चाहें सही उतर हुन्छा, Rapid Hardening Portland Cement को चाहिं 30 मिनट र 10 आवर हुँँछ और Portland Cement को पनी 14 आखेरी तहीं बननो वाला अब quick setting cement जोन हुँँछ नितेशको फेरी 5 मिनट हुँँछ इनिसेल setting time अब question number 7 मा केछ Excess of alumina in a brick earth causes Brick earth मा एदी excess of alumina quantity भाय भाने के हुँछ दो A मा चा loss of question B मा चाली कदी योजाएं clear चाहिन योजाएं permeable लेखेगो चाहिद अनि C मा चा cracking and warping on drying अनि D मा चा brittleness K हुँछ अलुमिना excess हुदा खेरी साथ को चाहिँ सही उतर हुँछ cracking र वार्पिंग on drying अब question number 8 मा केछ The 7 days compressive strength of good Portland cement should not be less than 7 days compressive strength of good Portland cement not less than A मा चा 125 kg per cm2 B मा चा 150 kg per cm2 C मा चा 175 kg per cm2 D मा चा 200 kg per cm2 The 8 को चाहिँ सही उतर हुण चात पायको C 175 kg per cm2 The 7 days compressive strength of good Portland cement should not be less than 175 kg per cm2 अब question number 9 मा के साथ The lower level of window where it rest is called dot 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 in a building A मा चा लिन्टल लेवल B मा चा सील लेवल C मा चा सीलिंग लेवल D मा चा नन अफ देवाव तो इंजिनियर को लागी drawing क्ये होता 10 को चाहिँ सही उतर हुण चा Longage of engineer यो यदि drawing को बारे मा कुने पनी question मा confusion सबने 4 ओटा set upload भेशेगे कोशा त्योपनी हर न सकनू उन्छ अब question number 11 मा के सा Drawing board is made of A मा सा well seasoned softwood B मा सा well seasoned hardwood C मा सा moistered softwood D मा सा moistered hardwood तो एगारा को चाहिँ सही उतर हुण चा तपैको A well seasoned softwood अब question number 12 मा के सा Find the representative fraction for scale यती एसकोल को लागी R.E.F. find गरना भने को शा योटे उनिट मा लगनू हला सा बंदा पेले 1 cm is equal to 25 km सा वने 25 into 1000 गर्दा खेरी मीटर मा आओ छा तो 3.0 यो भायो अनि तेस्पसी मीटर बाट सेंटीमीटर मा गर्दा 2.0 अजे सेले मल्टिपलाई गरनू परो तो 3.5.0 भायो तो 1 by 25 मा 5.0 कुन मा अचा तेस्पसी मा लगनू D चाहिए उतर हुण शा यो असरी नहीं सोल्व गर्णू योस्तो टाइप को कुस्चन धेरे पटक सोदिश के गोशा S.K.L.R.E.F. निकालने चाहिए कुस्चन सर्वे बाट अब कुस्चन नमर 13 मा केश In case of orthographic projection The number of views generally used are A माश 2, B माश 4, C माश 6, D माश 8 तो 13 को चाहिए सही उतर हुण शा 6 views In case of orthographic projection The number of views generally used are 6 views चाहिए हुण शा अब कुस्चन नमर 14 मा केश त 14 मा रहेको चा Orthographic projection means A माश 90 degree, B माश 30 degree, C माश 45 degree, D माश none of the above तो 14 को चाहिए सही उतर हुण शा Orthographic projection means 90 degree अब कुस्चन नमर 15 मा केश Free hand sketch is normally used for A माश concept, B माश final, C माश discussion D माश none of the above जुन हामी free hand sketch गर्षो, तो चाहिए को लागी गर्षो तो 15 को चाहिए सही उतर हुण शा Just for concept को लागी अब कुस्चन नमर 16 मा केश CGS system, the unit of dynamic viscosity is Dynamic viscosity को चाहिए CGS system माश चाहिए के unit हुण शा तो 16 को चाहिए सही उतर A माश स्टोक, B माश प्वाईज, अनी C माश नूटन, अनी D माश नौन अफ दीज तो 16 को चाहिए सही उतर हुण शा B, प्वाईज मा चाहिए Dynamic viscosity को चाहिए Unit CGS मा चाहिए प्वाईज मा हुण शा अब क्वेश्चन नमर 17 मा केश The quantity of swelling and honeycomb is obtained in The quantity of swelling and honeycomb is obtained in A माश मीटर क्यूब, B माश मीटर, C माश लॉम्प सम अनी D माश मीटर स्क्वाईज 17 को चाहिए सही उतर हुण शा तो दी मीटर स्क्वाईज The quantity of swelling and honeycomb is obtained in मीटर स्क्वाईज अब क्वेश्चन नमर 18 मा केश The unit of measurement of 10 cm thick wall is 10 cm thick wall को लागी चाहिए Unit of measurement चाहिए कुन माली नुपर सा A माश मीटर, B माश मीटर क्यूब, C माश मीटर स्क्वाईज D माश लॉम्प सम तो चाहिए सही उतर 18 को चाहिए सही उतर यो सबेलाए था ओला estimation को चाहिए वीडियो घरनो ओला 18 को चाहिए सही उतर उन्चा तो पैको सी मिटर स्कॉयर में लिने गरिन छा र यदि डेर बिरिक वंदा बडी या वन बिरिक वंदा बडी को भाईबने मिटर क्यूब मा लिने गर छा अब यो चाहे unit of measurement of 10 cm 10 cm थीक वाल को लागी मिटर स्कॉयर में लिने गर छा अब question number question number 19 मा के छा arrange the specific weight of wood cement steel and aggregate in increasing order मां सोधे को छा specific weight of wood cement or steel aggregate को चाहे increasing order मां specific weight चाहे कुन सही हुन्छ 19 को चाहे सही उतर कुन हुन्छ 19 को सही उतर बी हुन्छ सब बड़ी चाहे बड़ो क्राम बने र शोधे को सब बंदा कम चाहे 800 हुन्छ wood को cement को चाहे कती हुन्छ 1440 अनि तेस पची steel को 3850 अनि एग्रिगेट यो 3850 अनि एग्रिगेट को कती हुन्छ यो चाहे arranging order मां चाहे increasing order मां बी चाहे सही उतर हुने हुन्छ अब question number 20 मां के चा the weight of 12 mm dia mild steel rod per meter length is equal to एस तो type को question अड़ो तप आहरो यादे गरनो हुला की न की तब आहरो निकालने चाहे calculator चाहे हुद है न तेमी बारा यो question चाहे 8 mm को 12 mm को अनि 16 mm को चाहे unit weight of rod चाहे कती हुन्छ यो याद राखनो हुला 162.2 गर्द आखरी d square by 162.2 गर्द आखरी तब आहरो को पर मीटर लेंथ को चाहे पर मीटर लेंथ अपर राट को चाहे weight निस्किन चाहे यो गर्द आखरी 12 mm को स्कायर भने को 144 by 162.2 हुन्छ रा 144 by 162.2 गर्द आखरी तब आहरो को 20 को चाहे सही उतर आखरी तब आखरी 0.88 kg अब क्वेश्य नुम्हर 21 गर्द आखरी दिए गोषव जस्टो कि यो चाहीं सेंटर लाइन भय थापएगो जस्टो कि यो वाल भय भने यो सेंटर-to-center माते डायमेंशन दिएगो शत पहले लंबाय र चोड़ाय चाहीं सेंटर-to-center र प्लिन्थेरिया भने को टोटल लिनुप वर्षव तैई भरा वाल थिकनेस पनी गर्दी नोला 9.7 मा चाहे वाल थीकनेश 8 गर्द आखरी 10 उन्छा 0.38 गर्द आखरी 10 उन्छा रो 14.7 मा चाहे 0.38 गर्द आखरी 15 आऊशा रो 15 रो 10 ले मल्टिपलाई गर्द आखरी 150 मीटर स्कार आऊशा S को सही उतर आऊशा 21 को सही उतर आऊशा अब क्वेश्चन नमा 22 मा केशा The weight of cement in one bag is weight of cement in one bag 50 kg सही उतर आऊशा सबेलेथ हावा के कुराओ अब क्वेश्चन नमा 23 मा केशा M 15 grade of concrete proportion